हेलो पेरेंट्स, आपकी स्क्रीन पे अभी जो ये मैसेज आपको दिखाई दे रहा है, इस मैसेज के अंदर बेसिकली आपको एक लिंक मिलेगा सबसे ऊपर और एक लिंक मिलेगा सबसे नीचे। तो ये मैसेज जो है आपको मैं सबसे पहले बता दूँ कि करना क्या है। स्कूल जो है वो आपके बच्चों के लिए और आपके लिए एक ऐप जो है लॉन्च करने जा रहा है। इस ऐप के अंदर आपको अपने बच्चे की डेली की अटेंडेंस और उसका जो होमवर्क होगा और जो भी नोटिफिकेशन होंगे स्कूल से रिलेटेड या आपके बच्चे से रिलेटेड, वो आपको इस ऐप पर ही मिलेंगे। ये ऐप आपके एंड्रॉयड फ़ोन में काम करेगी और ये एंड्रॉयड फ़ोन का ही जो लिंक है मैंने इसके अंदर डाल दिया है। आप इस लिंक को फॉलो करके इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। इस ऐप को इंस्टॉल कैसे करना है और इसमें लॉगिन कैसे करना है, इसके बारे में ही मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। आपने सबसे पहले इस वीडियो को पूरा देखना ध्यान से और सारे स्टेप जैसे जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ वैसे ही आपने फॉलो करने हैं। सारे स्टेप फॉलो करने के बाद भी या वीडियो देखने के बाद भी अगर आपको समझ ना आए कुछ या आपको कोई परेशानी मिलती है ऐप को लॉगिन करने में और इंस्टॉल करने में, तो नीचे आपको एक लिंक दिया हुआ है, इस लिंक पर टैप करके आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस ऐप को कैसे इंस्टॉल करना है और आगे इसमें लॉगिन कैसे करना है। सबसे पहले आपको इस लिंक पर जो ऊपर दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना है और ये आपको प्ले स्टोर को लेके जाएगा। वहाँ पे आपने इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं इस ऐप को ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही आपकी ऐप इंस्टॉल हो जाती है, ऐप इंस्टॉल होने के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी। यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। उसके बाद ये स्क्रीन जो आपके सामने नज़र आ रही है आपको सबसे ऊपर दिया हुआ है स्टूडेंट आईडी, पासवर्ड में पासवर्ड जो है वो आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है। उसके नीचे स्कूल वेबसाइट दी हुई है। इसकी पूरी डिटेल आपको मैसेज में भी मिल जाएगी कि स्कूल वेबसाइट नेम क्या डालना है और स्टूडेंट आईडी का मैं आपको अभी बता देता हूँ कि क्या डालना है। तो सबसे पहले जो स्टूडेंट की आईडी है, बच्चों को मैं बता देता हूँ कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनकी जो स्टूडेंट आईडी है वो उनके क्लासरूम के डोर के बैक साइड में जो उनकी रोल नंबर लिस्ट लगी हुई है उसके अंदर उनकी स्टूडेंट आईडी ऑलरेडी डली हुई है। बाकी जितने भी छोटे बच्चे हैं क्लास सेकंड तक के, उनको उनकी आईडी उनके क्लास इंचार्जेस से मिल जाएगी मंडे को। तो जितने भी बच्चे अपनी आईडी अभी जानते हैं वो लॉगिन कर सकते हैं। बाकी के जितने भी बच्चे हैं वो अपने इंचार्जेस से मंडे को उनकी आईडी ले सकते हैं या फिर आपके साथ व्हाट्सएप ग्रुप में मंडे को ये चीज़ शेयर कर दी जाएगी। अब मेरे पास मैं एक बच्चे की आईडी आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपने लॉगिन करना है।
एक बच्चे की आईडी मैंने यहाँ पर डाल दी है। अभी स्कूल वेबसाइट नेम जो है वो है टैगोर। स्मॉल लेटर में आपने इसको डालना है, कोई स्पेस नहीं देना आपने। उसके बाद आपने साइन इन पर टैप कर देना है। जैसे ही आप साइन इन पर टैप करेंगे उसके बाद आपकी जो आईडी है वो लॉगिन हो जाएगी। यहाँ पे हमने I think कोई मिस्टेक की है स्टूडेंट आईडी वगैरह डालने में, तो अभी एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं। जैसे ही आप साइन साइन इन पर क्लिक करेंगे, बच्चे की जो प्रोफाइल होगी वो आपके सामने नज़र आएगी। यहाँ पर जो देखने वाली चीज़ें हैं, सबसे पहले यूज़र प्रोफाइल में आप जाते हैं तो आपके स्टूडेंट की सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल सकती है। नंबर, उसकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह, फादर नेम, मदर नेम, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। उसके बाद आप बैक जाएंगे तो यहाँ पे ये होमवर्क का ऑप्शन है। होमवर्क पर जब आप क्लिक करते हो तो आप सभी सब्जेक्ट्स का होमवर्क यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको किसी पुरानी डेट का होमवर्क चेक करना है तो सबसे ऊपर आप देख सकते हैं कैलेंडर बना हुआ है। कैलेंडर पर टैप करके आप पुरानी कोई भी डेट सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो आपको पुरानी डेट का होमवर्क भी यहाँ नज़र आ जाएगा। उसके बाद वापस आप होम स्क्रीन पे आते हैं तो यहाँ पे आपको अटेंडेंस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे कलर के अकॉर्डिंग दिखाया गया है कि कौन से कलर से आपको क्या पता लगेगा। फॉर एग्जांपल ग्रीन कलर से अगर डेट हाईलाइटेड है तो बच्चा प्रेजेंट है, रेड से हाईलाइटेड है तो that means बच्चा उस दिन आपका एबसेंट रहा है। बाकी के कलर्स के अकॉर्डिंग भी आप चेक कर सकते हो। पुरानी किसी डेट का अगर आपको चेक करना है तो आप यहाँ से फ्रॉम पर जाएंगे और पुरानी डेट सेलेक्ट करेंगे, टू में जाएंगे, कहाँ तक की रेंज आपको सेलेक्ट करनी है वो आप चूज़ करेंगे यहाँ से, और आप किसी भी पुरानी डेट का जो आपके बच्चे की जो अटेंडेंस है वो चेक कर सकते हैं यहाँ से। पूरे मंथ की आप चेक कर सकते हैं एक बार में। उसके अलावा आप होम पर जाएंगे तो यहाँ पे बुक लिस्ट, लीव एप्लीकेशन और सिलेबस वगैरह भी आपको दिख जाएगा। दूसरी चीज़, अगर आपके बच्चे इसी स्कूल के अंदर दो या तीन या उससे ज़्यादा या कम हैं तो आप एक ही फ़ोन से दोनों तीनों बच्चों की ऐप को लॉगिन कर सकते हैं। उस केस में आपको सबसे ऊपर टॉप में दिख रही होंगी तीन लाइंस। यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच स्टूडेंट। स्विच स्टूडेंट पर आपने क्लिक करना है। वैसी ही डिटेल जो आपने पहले फिल की थी वही डिटेल आपको यहाँ पे डालनी है। तो मैं अभी दूसरे बच्चे की डिटेल भी डाल देता हूँ। जैसे ही आप बच्चे की डिटेल डालेंगे तो आप देख देख सकते हैं सिबलिंग स्टूडेंट एडेड। तो यहाँ पे आप देखें दो बच्चे मैंने ऐड कर दिए हैं ऑलरेडी। अभी जैसे मैं आरव सैनी की प्रोफाइल अगर देखना चाहता हूँ तो मुझे उस पर क्लिक करके उसको ऊपर ले आना और नीचे आप देख सकते हैं होम का बटन बना हुआ है, होम पर आपने क्लिक कर देना है। अब आप अगर आपको दूसरे बच्चे की चेक करनी है तो वहीं पे आप जाएं वापस स्विच स्टूडेंट पर और अमनवीर बच्चे को मैं ऊपर ले आता हूँ अभी। उसके बाद नीचे होम बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो अमनवीर की प्रोफाइल मेरे सामने आ जाएगी। इस तरीके से आप एक दो तीन चार जितने भी बच्चों को ऐड करना चाहते हैं वो बच्चे आप ऐड कर सकते हैं।
अभी के लिए इसके अंदर आप दो बच्चे ऐड कर सकते हैं एक टाइम पे। हम इस पे काम कर रहे हैं, हो सकता है आने वाले टाइम में दो से ज़्यादा बच्चे भी इसमें ऐड हो जाएं, बट अभी आप सिर्फ दो बच्चे ऐड कर सकते हो। इसके अलावा इस ऐप के अंदर आप खुद से एक्सप्लोर करके देख सकते हैं चीज़ें और कौन-कौन से फीचर इसके अंदर हैं। हमारी तरफ से जो जो फी-, फीचर्स रोल आउट होते रहेंगे हम आपको उसकी टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। वापस मैं उस मैसेज पर आता हूँ एक बार। इस मैसेज के अंदर एक लिंक दिया हुआ नीचे, if you have any issue और concern please don't hesitate to reach out to this link. ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर इस लिंक पे क्लिक करके आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर रीच आउट कर सकते हैं। कोशिश करें कि मैसेज ही करें ताकि मैं आपको प्रॉपर डिटेल जो है पूरे तरीके से दे पाऊँ। पहले आपको वीडियो देखनी है प्रॉपरली, ट्राई करना है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है उसके बाद ही आपने मुझे मैसेज करना है। Thank you.